नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चिराग गोठी और मैं अब आपको crime tak पर नजर आऊंगा। आज आपको एक ऐसे मामले से रूबरू कराते हैं जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। बात करते हैं दिल्ली के karawal nagar इलाके की। यहाँ पर दो भाइयों की लड़ाई हुई, छोटे ने बड़े की हत्या कर दी और यह हत्या का मामला कैसे खुला कि गर्दन पर एक, अ, गोली का निशान था, किसी ने नोटिस कर लिया और पूरा मामला खुल गया। और अगर ऐसा नहीं होता तो हत्यारा भी नहीं खुलता और हम यहाँ बैठकर आपको स्टोरी भी नहीं सुना रहे होते। मामला क्या है? मामला दरअसल ये है कि दिल्ली के karawal nagar इलाके में, अ, दो भाई रहते हैं, एक का नाम प्रशांत, एक का नाम प्रेम शंकर। जो प्रशांत है वो उन्नीस साल का है, साड़ी की दुकान में वो काम करता था और ऐसे में, अ, जो बड़ा भाई है प्रेम शंकर वो बीए कर रहा था। उसकी मई में ही शादी होती है। शादी हुई तो फैमिली फंक्शन में, अ, तमाम लोग आए। जो, अ, प्रेम शंकर की वाइफ है उसकी साली भी आई वहाँ पर। प्रशांत को उससे एक तरफा मोहब्बत हो गई और उसने नंबर एक्सचेंज किया, उसके बाद उसने चैटिंग करना शुरू कर दी और कहीं ना कहीं ये बात प्रेम शंकर को भी पता चली और उसकी वाइफ को भी पता चली, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसे सिग्नल मिले, हिंट मिले। फ़ोन पर वो लगातार बात करती थी तो उस, उसकी बहन ने पूछा क्यों बार बार बात कर रही है, किससे कर रही है, तो पूरा मामला खुला। अब परिवार की इज्जत की बात थी, क्योंकि प्रेम शंकर जो है वो ये चा-, अ, कहीं ना कहीं, अ, पूरे मामले को दबाना चाहता था। ये चाहता था कि प्रशांत ऐसी हरकत ना करे। समझाया उसने प्रशांत को, एक बार समझाया, दो बार समझाया, नहीं माना वो। आखिरी में सिचुएशन ये हो गई कि प्रेम शंकर ने प्रशांत को खिंचा कर थप्पड़ लगाया और इससे उसकी ईगो इतनी ज़्यादा हर्ट हो गई प्रशांत की कि उसने ये नहीं सोचा कि उसके बड़े भाई ने सही बात पर उसको पीटा है। उसने अपने बड़े भाई की हत्या कर दी, उस पर गोली चला दी। पुलिस तो जांच करेगी कि बंदूक कहां से आई। और इसके बाद एकदम परिवार में खलबली मच गई, क्या हो गया, सारे परिवार के लोग आए। अब मामले को दबाना भी था और ऐसे में, अ, ये करना था कि पूरा मामला दब जाए, पुलिस तक मामला ना पहुंचे। और इसी सेंस में मामले को दबाने की भरपूर कोशिश हुई। पूरी जगह जहां पर हत्या हुई थी उस जगह को, अ, धो दिया गया, धुलाई की गई पूरी। लेकिन कहीं ना कहीं कहते हैं ना, कोई ना कोई सुराग जो है वो छूट ही जाता है और इसमें भी ऐसा ही हुआ। शमशान घाट पहुंचे प्रेम शंकर के शव को जलाने के लिए तो वहां पंडित ने गले पर निशान देख लिया, उसको कुछ संदिग्ध लगा। और, अ, यकीन मानिए कई बार परिवार ने भी उस समय कोशिश की होगी ये समझाने की कि नहीं ये तो नेचुरल चोट लगी है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं पंडित जो है वो, अ, इस मामले में काफ़ी स्मार्ट निकला। उसने तुरंत पुलिस को कॉल किया, उसने कहा नहीं इसमें दाल में कुछ काला है। पुलिस पहुंचती है, पूरा मामला खुल जाता है। मामला पता चलता है कि जी प्रशांत ने अपने भाई की हत्या की और उसके बाद परिवार ने पूरा घर को धो दिया ताकि जो है वो, और ये बताया दूसरे लोगों को कि मौत कैसे हुई, ये बताया कि उसकी गिरने से मौत हो गई, सीढ़ी से वो गिर गया। ऐसे में ऑब्वियसली प्रशांत, अ, प्रेम की जो पत्नी थी वो इस बात को, अ, उसका रो रो कर बुरा हाल था, वो समझ नहीं पा रही थी, इस कंडीशन में नहीं थी कि सच जाने।
लेकिन सच तो पता ही था और सच जो है वो साफ था कि ये हत्या जो है वो क्यों हुई है। बहरहाल अब इस सिलसिले में पुलिस ने मामला तो दर्ज किया है, आरोपी को भी गिरफ्तार किया है। और एक तरफ जहां परिवार की इमेज की भी आप सोचिए, परिवार की इमेज भी ख़राब हुई, प्रशांत भी गिरफ्तार हुआ, परिवार उजड़ भी गया। अगर उस लड़की की बात करें जो प्रेम की वाइफ थी, और उस परिवार पर भी असर पड़ा दोस्तों जो प्रेम की वाइफ का परिवार था उस साइड का। तो जाहिर तौर पर इस तरह की घटनाएं हमें ये सिखाती है कि अपने गुस्से पर काबू रखें, छोटी-छोटी बातों को लेकर इतने ज़्यादा एग्रेसिव ना हो जाएं। और ये जो, ये जो है ना व्हाट्सएप चैटिंग, आजकल जो सोशल मीडिया का ज़माना है, तो अगर कोई ये सोचे कि वो पकड़ा नहीं जाएगा या वो बहुत स्मार्ट है तो ऐसा तो नहीं होता। कहीं ना कहीं कोई ना कोई सुराग जो है वो मिल ही जाता है। और यही इस मामले में भी ऐसा ही मिला जिसमें पुलिस ने आरोपी को भी गिरफ्तार किया और अब कानूनी कार्रवाई की कमन बना रही है पुलिस उनके परिवार वालों के खिलाफ। तो ये कहानी आपको कैसे लगी आप ज़रूर इस पर कमेंट्स कीजिएगा और अपने जो राय है इसमें रखिएगा। धन्यवाद दोस्तों।
हमारे देश में कई ऐसे जरूरतमंद लोग हैं जिनकी मदद की गुहार आपके कानों तक नहीं पहुंच पाती। न जाने ऐसे कितने बेबस और मजबूर लोग हैं जो पैसों की वजह से मजबूर हैं। आपकी थोड़ी सी मदद इनकी जिंदगी बदल सकती है, तो क्यों ना मदद के लिए हाथ बढ़ाएं। डोनेट करने या बाकी जानकारी के लिए नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करें।